हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है हमारे चैनल Explain Hindi में। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं सीरियल ए माॅडल फैमिली को। सीरियल की शुरुआत में दिखाया जाता है टीवी पर एक न्यूज़ चल रही थी जिसमें दिखाया जाता है कि प्रोफेसर किम को हरासमेंट के केस में गिरफ्तार कर लिया गया है। तभी हमारे मेन हीरो जिनका नाम डोंग होता है वो ये न्यूज़ देखकर काफी परेशान होते और उनकी फैमिली उनसे पूछती है कि कुछ हो गया है क्या, लेकिन वो कुछ नहीं बताते और अपने रूम में चले जाते हैं। डोंगा की फैमिली को देखकर हमें पता चलता है कि इनकी फैमिली में काफी प्रॉब्लम चल रही होती। फिर डोंगा की वाइफ कहती है कि वो अपनी माँ के घर जा रही क्योंकि आज उनका बर्थडे है और हमें अपने डिवोर्स के बारे में उनको जल्दी बताना चाहिए। फिर हम देखते डोंगा काफी परेशान होकर यूनिवर्सिटी जाता है। यूनिवर्सिटी आकर डोंगा अपने दोस्त से कहते हैं कि मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए जो मैंने प्रोफेसर किम को दिए थे। मुझे लग रहा था कि मैं परमानेंट प्रोफेसर बन जाऊंगा तो सारी परेशानियां चली जाएंगी, लेकिन अब वो मुझे पैसे जरूर चाहिए क्योंकि वो मेरे बेटे के इलाज के थे। मैंने वो पैसे अपनी वाइफ के अकाउंट से चोरी से निकाले। हम लोगों ने वो पैसे अपने बेटे के हार्ट ट्रांसप्लांट के लिए रखे थे। अब तो वो पैसे मुझे जरूर चाहिए क्योंकि इसके बाद मेरा बेटा बच नहीं पाएगा। तभी हम देखते उसका दोस्त कहता है कि अब वो पैसों को तुम भूल जाओ, वो पैसे हमें नहीं मिल सकते हैं। डोंगा वापस घर आने लगता, वो काफी रो रहा होता क्योंकि अब उसके पास पैसे नहीं अपने बेटे के इलाज के लिए। डोंगा सोचने लगता है ये सब उसकी वजह से हुआ है, वो अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है। फिर डोंगा जाने लगता है, तभी उसे रास्ते में गाड़ी दिखाई देती है जिसमें झांकने पर उसे दो लाशें दिखाई देती है। तो पुलिस को फोन करने लगता है। जैसे पुलिस वाले फोन उठाते हैं तो वो कहता है कि कोई नहीं, मुझसे गलती से फोन लग गया है। वो इसलिए ऐसा बोलते हैं क्योंकि उसको बैक सीट पर बहुत सारे पैसे दिखाई देते हैं। उन पैसों को देखने के बाद डोंगा को लगता है कि उसकी फैमिली की सारी प्रॉब्लम इन पैसों से सॉल्व हो जाएंगी और अपने बेटे का भी इलाज करवा लेगा। डोंगा उस गाड़ी को अपने घर ले आता है पुलिस की नजरों से बचते हुए और उन पैसों को अपने गराज में रख देता और दोनों लाशों को उठाकर वो अपने घर के पीछे दफना देता है। लाश को गाड़ने के बाद डोंगा उस गाड़ी को वापस जंगल की तरफ छोड़ आता है। फिर हमें जीहून नाम की एक पुलिस वाली दिखाई जाती है। जीहून ने उस गाड़ी में पहले से ही ट्रैकर लगा रखा था। फिर वो गाड़ी की तलाशी करती लेकिन उसमें कुछ नहीं मिलता है। तभी हमें गैंगचुल नाम का एक ड्रग डीलर दिखाया जाता है जो उस गाड़ी का पता लगवा रहा होता है लेकिन उसे गाड़ी का पता नहीं चल पाता है। फिर वो अपने बॉस यंगसू के पास जाता है। यंगसू गैंगचुल के ऊपर गुस्सा करते हुए कहता है कि मुझे वो पैसे किसी भी हालत में चाहिए, तुम कैसे इतने लापरवाह इंसानों को काम पर रख सकते हो। तभी हमें चोईगंग दिखाया जाता है जो गैंगचुल के जाने के बाद अपने बॉस से कहता है कि मुझे तो सबसे ज्यादा इसी पे शक हो रहा है, इसी ने पैसे गायब करवाए हैं। तो यंगसू कहता है मुझे गैंगचुल पे भरोसा है और मैं उसे अपने भाइयों की तरह समझता हूँ। वहीं दूसरी तरफ गैंगचुल को गाड़ी का पता चल जाता और वो गाड़ी में ट्रैकर भी देखता है। फिर वो गाड़ी के अंदर ब्लड देखता है, वो समझ जाता है कि इसमें कुछ गड़बड़ हुआ है। वो अपने आदमियों से कहता है कि यहाँ के आसपास एरिया में लाशों और पैसों का पता लगाओ कि हमारे पैसे और आदमी कहाँ हैं। गाड़ी के अंदर ब्लड होने की वजह से मुझे पता चल गया है कि हमारे आदमी मर चुके हैं। और ये सब दूसरी तरफ जीहुन गाड़ी में बैठ कर देख रही होती है। फिर हम डोंगा का देखते हैं जो उन पैसों को इकट्ठा कर लेता और अपने गैरेज में छुपा रहा था। जैसे ही वो बाहर आता है तो उसके पड़ोसी का कुत्ता उसके ऊपर बहुत भौंक रहा होता है, जिसे देखकर डोंगा को काफी गुस्सा आता है। तभी डोंगा की वाइफ घर पर आकर डोंगा के ऊपर गुस्सा करते हुए कहती है कि तुमने मेरी बैंक से पैसे निकाले, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, वो मेरे बेटे के लिए थे। तो डोंगा कहता है उसने अपने दोस्त को उधार दिए, वो लोग एक बिजनेस स्टार्ट कर रहे और जल्दी वो पैसे वापस कर देंगे। जहाँ पर डोंगा की वाइफ कहती है मुझे तुमसे डिवोर्स लेना, मैं अकेले ही फैमिली को चला रही हूँ। फिर डोंगा नेट पे सर्च करने लगता है कि ब्लैक मनी को वाइट कैसे किया जाता है, जहां पर उसे एक वेबसाइट मिलती है। तभी डोंगा की बेटी आकर कहती है कि कहीं फोन की आवाज सुनाई दे रही है और घर के आसपास फोन बज रहा है। तो डोंगा को याद आ जाता है कि उसने जो लाश गाड़ी शायद उसमें फोन होगा। वहीं दूसरी तरफ गैंगचुल के आदमी उसे डोंगा के एरिया में लेकर आते और कहते हैं कि गाड़ी के आसपास यही घर है, लेकिन मैंने यहाँ पर पता किया तो यहाँ पर बहुत सीधे लोग रहते हैं। तो गैंगचुल कहता है हमें भी यहाँ पर रहना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ डोंगा लाश के पास खुदाई करते हैं, जहाँ पर उसे एक फोन मिलता है और उस लाश के फोन पर पुलिस वाले जीहुन का फोन आ रहा होता है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। एपिसोड सेकंड की शुरुआत में हम देखते हैं डोंगा उस फोन को ओपन करता है, जिसमें हम देखते हैं वही आदमी जीहुन की वीडियो बना रहा होता है, जिसे देखकर हमें पता चलता है जीहुन और वो आदमी दोनों लोग काफी क्लोज होते हैं और वो आदमी भी पुलिस वाला था। फिर हमें जीहुन का दिखाया जाता है जिसके साथ एक कलीग होता है और उसका नाम शिन था। शिन की बातों से हमें पता चलता है कि मरने वाला एक पुलिस वाला था और जीहुन का उसके साथ रिलेशन था। वो यंगसू की गैंग को पकड़ना चाहते थे, इसी वजह से वो उस गैंग में शामिल होता है, लेकिन उसकी किसी वजह से मौत हो गई थी और उसी पुलिस वाले की लाश डोंगा को मिली थी। फिर हमें गैंगचुल का दिखाया जाता है जो उसी मोहल्ले में शिफ्ट हो जाता है।
वो वहाँ के सभी घरों पर नजर रखता है। उसे डोंगा के एक पड़ोसी पर शक होता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं डोंगा अपने बेटे के साथ खाना खा रहा होता और उसकी वाइफ कहती कि हमें डिवोर्स के बारे में जल्दी सोचना चाहिए। हमेशा से मैंने इस फैमिली को चलाया है, तुमने इस फैमिली के लिए कुछ भी नहीं किया है। तो डोंगा अपनी वाइफ से कहता है कि मैंने तुमसे कहा है मुझे कुछ दिनों का टाइम दो, मैं सब कुछ सही कर दूंगा और मेरा बिजनेस भी शुरू होने वाला है। डोंगा की वाइफ कहती तुमने अपने बच्चों के बारे में कभी भी नहीं सोचा है, तुम्हारी बेटी हमेशा स्कूल बंक करती है। डोंगा अपनी वाइफ की बातों से काफी परेशान होता है। फिर वो नेट पे उसी आदमी से बात करने लगता है जो कहता है कि वो ब्लैक मनी को वाइट कर देगा। तभी उसका बेटा अपने साथ खेलने के लिए डोंगा को कहता है तो डोंगा उसके साथ खेलने चला जाता है। तभी उनकी बॉल दूर चली जाती है तो डोंगा उठाने जाता है और उसका बेटा गिर जाता है तो गैंगचुल आकर उसे सांस देने की कोशिश करने लगता है। गैंगचुल सभी पर नजर रखे होता है, इसी वजह से वो उसके बेटे को बचाता है और हॉस्पिटल भी लेकर जाता है। हॉस्पिटल में डोंगा की वाइफ उसके ऊपर काफी गुस्सा करती और कहती तुमने पैसे तो गवा दिए और तुम्हें ये भी नहीं पता है कि हमारे बेटे को खेलना मना है। अपनी वाइफ के तानों से गुस्सा होकर डोंगा उन पैसों से थोड़े पैसे निकाल कर व्हाइट मनी कराने के लिए जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं गैंगचुल डोंगा के पड़ोसी के घर जाते हैं क्योंकि उसकी लाइटें रात में ऑन होती और उसने निर्वाणा के पेड़ अपने घर में उगाए थे। गैंगचुल डोंगा के पड़ोसी से अपने पैसे और लाशों के बारे में पूछता है तो कहता है मेरे पास ना ही कोई पैसे है और ना ही कोई लाश है। वो गैंगचुल से लड़ने लगता है तो गैंगचुल के आदमी डोंगा के पड़ोसी को मार देते हैं। जब डोंगा उन पैसों को व्हाइट कराने के लिए जाता है तो आदमी उससे कहता है कि तुम्हें पैसे कुछ दिनों के लिए रखने पड़ेंगे। जब डोंगा मना करते हुए अपने पैसे ले जाने लगता है तो वही लॉन्ड्री वाले के आदमी डोंगा के पीछे पड़ जाते हैं। फिर डोंगा खुद से बचने के लिए खिड़की से कूद जाता है और सेकंड एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।